यहां से आगे जाने का जो सीन है वह ऐसा है कि यहां से क्रेक खाय हुआ हल्क हल्क यहां से भी गया हुआ है यह देखो भाई लो भाई साम फिर से मारी चलू हो यह मैं फर्स टाइम एक्सपिगेंस कर रहा हूं मेरे लाइफ में ओके आज के हम ब्लॉब की शुरुवात करते हैं हमारे आज का डेशिक्स है और यहां पर हम लोग रात में रुखे थे हमारे रूम है देख सकते हो अभी सामान जो है वह नीचे जा चुका है आज हम लोग रवाना हो रहे हैं महा बडेशवर से गनपति पुने के लिए तो और अभी टाइम हो रख्का है सुबा के साड़े नौ तो दस बजे का टाइम था हमारे चेक आउट करने का लेकिन आदा घंटा पहली कर रहे है तो अभी सब कुछ ओके हो चुका है नीचे बाइप पर लोड़ हो चुका है तो अभी मैं सीधा आप लोग को मिलता हूं मूट 1200ा में रिसीट होता है तो यह समझण लो 368 किलोमेटर अभी कल चल चुकै कल बाइक ने घाटी पर माइलेज दिस थीवर किलोमेटर पर अबरено घए तो अब हागे हें तो अच्छा खासा मालेज निकालिएक ऑच फिलाल अभी आशा निकल रहे है तो फिर मैं आप लोग मिलत के लिए ताकि हमारे बाइक को नजर ना लगे तो मैं बान देता हूं अभी यह नजर रक्षा का वच है कि बान के रख देता हूं यह कल हम लोग ने मैंने लिया था कि मतलब कहा से लिया था यह एक विरा माता के मंदिर से लिया था तो बाइक को नजर ना लगे सुबह हनुमा 425 बख्तिगीच सुनो ना तो दीन अच्छा जाला जाता है कि अधि आधिज कर दो कि देखने को नहीं मिला सुभे सुभे दिख एक तम बड़ी हो गया भी यूटूब पर बना रहा है यूटूब पर किटना रूपे चार्ज है इसका तो यहां पर घुड सवारी है 200 रूपे चार्ज लेते भीया क्या नाम इसका सुल्तान से मेरे बाइक का भी नाम सुल्तान है दोनों वाइट तो अपने वाले घुरे का भी नाम सुल्तान है भीया क अभी हम लोग नहीं पर कॉफी ओडर किया है फिर कॉफी पीके यहां से यहां से कॉफी पीने में बहुत मज़ाएगा क्यों भाई यहां के नजारे और गर्मा-गरम कॉफी भाई सब मज़ें तो गाइस यह वाला डॉग देखो कितना बड़ा डॉग है ओभाई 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 कार रहे हो याल तो हम लोग ना गाई्ज कर आए तो इसी रूट से आए तो कल रात में तो आप लुग को सभी से दिखानी होगा तो तुब्हां दिन में दिखा देता हूँ रोल थीक टाक है कईकल जगा पे खराब भी है एक अच्छी बात ह कि यहां पर डाइरेक्ट बस भी चलती है तो यह समझ लो अगर आप ट्रेन से बगर आते हो तो यहां से ना आपको बस भी मिल जाएंगी जो की एकदम उपर तक के छोड़ देती है आपको देख रहे हो कि इतना सुंदर नाजारा और मंकीज क्या आल चलो चलते हैं मिलते कभी दुबारा मिलेंगे पिलाल खाने के लिए मेरे पास ही कुछ नहीं है चलो भाई भाई टेक कियर एक ये देखो बाई सुन्दर सा जर्णा ये नजारे में कल रात में नहीं दिखा पाया लेकिन आज आप लोग देख लो बाई यह देखो भाई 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 भी अले के यहां की यह जो है यहां का सबसे उचा वाला जर्णा पहार देखो देखो कितना खूबसूरत लग रहा है अरे चाचा रोड क्रोस मत कि अगर हो ऐसे तो यह है राफ्टिंग का यहां पर आपड़ास कर सकते हो अब यहां देख सकते हो इधर में हैं राफ्टिंग वाला ओप्शन पोईनार रिवर राफ्टिंग नौ किलोमेटर की राइड है बूल रहे है और पर पर संजो है वह यहाँ पे 1,000 रूपीज है तो हमारे मेंसे एक बंदा आयूश वह कर रहा है अभी और हम लोग नहीं कर रहे है क्योंकि भाई हजार रुपे मेरे लिए तो महेंगा ही हो गया फाइड मिनिट लेटर है तो बाई आयूश गया था फूचने के लिए उनने हजार रुपे बोला है लेकिन इसने कम करने को बोला तो कम हुआ नहीं तो फिर इसने मना कर दिया सिंगल के लिए कम नहीं होगा तो फिलाल अभी समझ लो कैंसल हो गया बोल रहा है कि गोवा देखते तो अभी यहां से निकलते फिर आप लोग को मिलता हूँ एक बार फिर से मोटर व्लॉक पर कल अम लोग ना यही से आयते हैं और कल का तो छोड़ो कल तो भाई साब मतलब शाम हो चुके थी लेकिन अभी का नजारा देखू मेरे भाई अगर मजा ना आया ना तो पैसा वापस वापस लेले ना मेरे से पैसा आके नजारे देखो भाई नजारे और यह रोड़ और वेदर वेदर प्लस रोड़ प्लस नजारे तीनों चीजे आज परफेक्ट है लेकिन यहां पर देख सकते हैं कभी भाई साव अलवड समझ रहो ना पत्थर गिर सकते कभी भी एसा यहां पर लिखा भी है कई के जगा पर अब वह देखो वहां थे बादल दिख रहे हैं बादल वह बादल है पूरे हम लोग अभी भी ना टॉप है मतलब यह समझ लोग उपर में हम लोग और बारिश जो हलके हलके चालू हो चुकी है पहारों का यही सीने कि बारिश कभी भी लग जाती है उसका वरोसा नहीं है कभी भी स्टार्ट हो जाती बारिश अब फिर से चालो हो गई हलके लिए लेकिन बहुत कम है और बढ़ गई तो फिर रेंकोड वगरा सब पहनना बढ़ेगा जितनी मन्जिल खुबसूरत नहीं उतने खुबसूरत तो रास्ते है यह यहां पर कंपॉंड करके रखाइं क्योंकि यहां पर ढलान हो चुकि है तो यह कभी भी कुछ भी हो जाता है यहां बादल देखो भाई बादल ओहो लाल परी कितिनी खुबसूरत लग रही है प्रवाइक चलाने का जो मज़ा है वो इधर में मिलेग आपको महारस्ट्रो में अगर हो तो भई महावडेशोर आजाओ और देखो जो यह टाइम पहाना मतलब अगर बारिश का यह तो आओ यह ठंडी के टाइम में आओ तो बादलोस से हम लोग चलते होए जा रहे हैं और मज़े आरे भाई मज़े आरे यह पता है यह जो महावडेशोर एक मतलब समझ लेक ज्यादा बड़ा सिटी नहीं एक टीप चोटे चोटे गाव भी है यहाँ पर लोग भी रहते हैं लाइक समझ में आएगा छोटे बोले तो बहुत ही छोटे गाव है लगब मुझे लगा कि बतले चार पाच घर दिखेंगे नापको तो समझ आना यह गाव एक चोटा उसके नाम भी है ऑशेखो पोलानपूर पोलानपूर यहां से 15 km लोग जो है वह बीच में आता है अगे से ना कुपसूरत वाटरफॉल भी है आगे से आपको दिखाता हूं कुपसूरत वाच्फॉ फॉल्टे लेको कितना कुपसूरत है यह ना यहां पे खूक है तो हम लोग ना यहां पर रुक अभी अब imm 싫 आ अक्सुर्य यहां से जा रहे थे तो हम लोग ना यहां पर फोटो निकालने के लिए रुक लिए पिर काकू ना हमलोग से पूछ रही थी कि वह चाय निपे बाइए लोगे कि कि 6 लोगे पelaas हम लोग दिया है गरम घरम भजिया कहाकर यहां से फिर निकल दे तो बारिश का भी अल्का का सीन लग रहा है मेभी शायद बारिश एकदम तेजी से चालू नहों जया उसके पहले फिर यहां से घाटी करना है यह देखा हाथ सेख रहा है अब है जैसा की सोचा था पारिश फिर से स्टार्ट हो चुके है गरम गरम बजिया कि क्या हो गया कि स्टार्ट नहीं हो रहा है कि स्टार्ट नहीं हो रहा पेट्रोल खतम तो नहीं हो गया तंकी चेकिया गेर में कि यह पर कारबन पकड़ता का भी कभी एक सेखंड पेट्रोल है उसमें तूल से खोलना पड़ता है इसको यह अभी आयूस जो है यह काका मिले थे इनकी गारी जो है अभी आधे रास्ते में बंद हो गई गाटी वाला रोड है फिलाल कोई मतलब शॉब अगरा है नहीं मेकानिक की आसपास में तो हम लोग अभी आगे जा रहे थे तो बोला चलो तब सब्सक्राइब करने का स्टार्ट किया लेकिन गारी चालो नहीं कुछ अंजर तक की टेक्निकल प्रॉब्लम हो सकती या फिर करण नहीं पकड़ रहा ऐसा ही कोई सीन है पुरानी गारी है थोड़ी चलो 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 इस गाव का नाम है कापड़े कापड़े बुद्वर पेट कापड़े अभी हम लोग ने महावड़ेश्वर की घाटी क्रॉस किया ही थे तो एक गनपती पुने के लिए हम लोग ने रूट डाला है तो यह रूट जो है थोड़ा सा अंदर से जाता है हम लोग जो है अभी नीचे नीचे जा रहे है पता नहीं अभी कहा तक जाएंगे गाड़ी बन कर देता हो मैं तो मैंने अपनी बाइक बन कर दी है और अभी देखते बाइक कहा तक जाती है कि यहां पर पुरा सूखा हुआ है और इधर साइड में देखो कैसे बारिश गिरी हुई है यहां से बारिश उदर साइड में चल रही है अगर घाटियों में यह बड़ी घाड़ी घुश गई ना फिर ओटेक करना बहुत मुश्किल है पिछले साथ मिनिट से साथ से आट मिनिट से हम लोग ऐसी चल रहे है और टेक करने का चांस ही नहीं मिल रहे है अभी बस रास्ता देखके अच्छा ओटेक कर ले क्योंकि इसके पीछे पीछे चलाना मतलब बहुत टाइम लगता भाई यह लोग फिर ब्रेक मारते हैं फिर चलाते फिर ब्रेक मारते हैं इनको भी प्रॉब्लम हमको भी प्रॉब्लम अब है रुख जा है कि चलो तुम लोग उदर में बैटो असा रोल पर मत गुमा करो यह आगे ना घर देखो अलग यह थोड़े शिर्खल गाव का नाम है शिर्खल छूटा सा गाव है कॉम्पैक्ट सा बस वहां से शुरू हुआ यहां पे कतम हो गया कि फिलाल टायर की आप हालत देख सकते हो यहां से क्रेक खाय हुए हलक हलका यहां से भी गया हुए इधर से भी गया है कि जाने के बाद पता नहीं शायद तक नया टायर ही डालना पड़ेगा राइड में कैसा है थोड़ा थोड़ा ना ओफ रोड भी चाहिए और इन सब चीजों के लिए ही बनी है हमारी एक्स पॉल्स मस्ट सस्पेंशन है गड़े तो बिलकुल फिल नहीं होते जब भी ना यह लोड़ेट रहती है ना तो गड़े बिलकुल भी फिल नहीं वरते कुछ भी फिल नहीं होता हाई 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 एकदव आराम से निकल जाती है के भाई घर देखो है ना अलग वाली फिलिक कोकन ना आचुक है ना अभी पूरा कि लो भाई साब फिर से वारीज चलो हो गई है कि पहाड़ों में जो मेरी बाइक है वो अभी 34 33 इतना माईलेज निकाल के दे रही है तो यह समझ लो अगर पाहाड़ों में आने का प्लान कर रहे हो आप लोग तो भाई माईलेज थोड़ा कमी पकड़ लेना क्योंकि कि फिलाल मेरा माईलेज जीजाव से चल रहा है 33 34 अभी मिटर में तो उतना दिखा रहा है पर मुझे लगता है शोरली के वह इससे कमी दे रही है वह एक्सपल्स का मिटर पर भरवस्ता नहीं है मेरे को तो अभी यहां पर हम लोग आ चुके बाइक जो है यहां पर लगा दिये और यहां से आगे जाने का जो सीन है वह ऐसा है कि भाई बोट में बाइक डालके आगे ले जाने पड़ती है तो फेरी अब पहली फेरी जा चुकी है नेक्स्ट वाली फेरी है चार पाउने चार यह सवाचार ऐसा कुछ तो अभी टाइम है फिलाल 45 मिनेट से 40 मीट अभी टाइम है तो अभी यहां पर ना हम लोग थोडा टाम बस कर रहे पोटो सबें निकाल और तो यहां कि मैं एक सीन बळा देता हूं तो यहाँ आप देख सकते हो यहाँ से अगर आप लोग को बाइक बोट पर लेके जाना है तो उसका चार्जिस है 65 रुपीज कार का मुझे पता नहीं है तो फिर अभी जब बोट आएंगे ना तो फिर हम लोग क्या करेंगे अपनी बाइक उसमें डाल देंगे और फिर चलें तो अभी हम लोग चड़ चुक है यहाँ देख सकते हो इस तरीके से बाइक यहाँ पर कार इस तरीके से लगाई जाती है और बाइक जो है वह यहाँ पर पार्क करी हुई जाती है अभी 10-15 मिट में यह फेरी निकल जाएगी पीछे देख रहे हो उधर साइड में तो यह मैं फर्स्ट टाइम एक्स्पिरियंस कर रहो मेरे लाइफ में और काफी मज़ा आने वाला है तो इस ब्लॉक के लिए तो इस ब्लॉक को आप आप लोग को शेयर करना है लाइक करें और सबोट करें भाई इतना सारा कंटेंड में शूट कर रहो हूँ आप लोग देख पा रहे हो तो प्लीज थोड़ा लाइक तो बनता है प्यारी सी कमेंट भी करा रहे हुए जाप एंड़ करें लोग का लोग करें रहे हुए याला बनता है लोग करें रहे हुए लोग को पार रहे हुए अभी हम लोग पहुच चुके हैं आप लोली बारिस से भीखते हुए और यहां पर बाइक रखी है तुलाल हम लोग ने अभी चाय को अटर दिया है तो चाय वाई पीएंगे वेकि पुरा भीख चुके है आप देख सकते हो क्या बता हो मतलब जो बारिश मिली भाई बहुत धरनाक बारिश तो फिर यहां से गन्दपदी पुणे किता है 48 48 तो यहां से गन्दपदी पुणे हाइडली 48 48 बाद पजास पकड़ लो एक गंटे में कवर कर लेंगे हम लोग अगर ऐसा रोड मिला तो सब्सक्राइब कर देख सकते हो यह समंदर हमको फिर से मिल गया और यहां पर बाइक लगी हुई है तो अभी गन्दपदी पुणे यहां से है 33 किलोमेटर अवे और आज एक गंट में बहुत जाएंगे विला रोड वगेरा बहुत अच्छा मिल रहे हैं लेकिन बादिश के कारण क्या हो रहा है कि तोड़ा स्लीप भी हो रहा है तो उस चक्र में समझ जाओ धीरे धीरे चला आरे लेकिन मजा आरहे है और बॉइस वाइस जोष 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 दिखा अपना आवज नहीं आई गणपदी वाग्पा ओर यह अभी इदर आवज नहीं ना पॉब्लिक का आवज नहीं आ रही अभी मैं पहुच चुका हूँ गंपती पूरे तो अभी रूम कर लिया है तो यहां पर हमारी बाइक्स लगी होई है यह मेरी है यायुष की और यह केतन की और जो भी गिला समाने पन्नी वगएर अब यहां रख दिया है फिलाल चप्पल वगएर अभी इधर है रनकोट यहां पर और यह रूम है कुछ सामान जो है जो गिला हो चुका इसको सुकानी के आज रख दिया है तो यह हमारी रूम है वित अच्छी तो यह समझ लो हमारे को यह रूम जो पली है वह रहूंड आट तो रूपे में आट सो रूपे की रूम है और चेक आउट जो है कल 10 साड़े 10 ग्यारा बजे का चेक आउट है अभी हम लोग जा रहे खाना वाने के तो अभी हमारी थाली आ चुकी है दो तरीके की सब्जी है यह दाल है और यह पता नहीं क्या है अचार पापड़ अभी राइस आने गए और रोटी आने की है भी तो गर्मा गर्म रोटी बही है यहाँ पर रोटी बना रहे है और यहाँ से सिदा गर्मा गर्म हमको जा रही है